सब्सक्राइब कीजिए mister lad youtuber channel को और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भरतेश लाड, mister lad youtuber में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं four plus two electrical board का कनेक्शन कैसे करना है। ठीक है, आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मैंने ऑलरेडी चार स्विच, एक सॉकेट और एक fan regulator जो है बोर्ड के ऊपर असेंबल कर दिया है। ठीक है, तो इसका हम कनेक्शन सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड वाले बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपके मोबाइल के ऊपर मिलते रहें। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उन सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे बोर्ड के ऊपर स्विच और सॉकेट जो है बिठा दिए हैं और एक fan regulator भी यहाँ पे बिठा दिया है और हमने वायर जो है पहले से यहाँ पे कटिंग करके रखा हुआ है ताकि आपका टाइम बच सके। ठीक है, तो हम सबसे पहले जो है अपने फेज यानी कि लाइन को कनेक्ट करेंगे। ठीक है, हम सबसे पहले जो है लाइन यानी कि फेज जो है कनेक्ट कर रहे हैं। इसके लिए हमने येलो वायर जो है यूज़ की है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे एक स्विच से दूसरे स्विच में कनेक्ट कर दिया है और ये जो है हमारा लाइन जो है दोस्तों बाहर से आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ से हम एक तीसरे स्विच को भी लाइन जो है देने वाले हैं। और यहाँ से हम चौथे स्विच को भी फेज जो है देने वाले हैं। ठीक है, तो हमारा फेज जो है दोस्तों कंप्लीट हो गया है। ये हमारा बाहर से फेज आ गया और चारों स्विच को हमने कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो अब हम न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों सॉकेट के ऊपर न्यूट्रल का एन जो है यहाँ पे लिखा दिया है, तो इसके ऊपर हम न्यूट्रल को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो हमने न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया है। और दोस्तों यहाँ से जो है हमें और तीन जो है न्यूट्रल निकालनी है, ठीक है, एक फैन के लिए और दो लाइट के लिए, ठीक है। तो इसके लिए मैंने तीन जो वायर जो है यहाँ पे ले ली है। यहाँ पे हम तीनों को कनेक्ट करके जो है न्यूट्रल बोर्ड से बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो ये हमारा न्यूट्रल जो है कंप्लीट हो गया है दोस्तों, ठीक है। मैं और एक बार दोस्तों आपको पूरा समझा दूंगा, ठीक है। अब हम इसका अर्थिंग जो है वो कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों सॉकेट के ऊपर आपको अर्थिंग का सिंबल भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम अर्थिंग जो है इसको दे देंगे, ठीक है। तो हमारा अर्थिंग भी हो गया है, ठीक है। तो अभी हमारा अर्थिंग भी हो गया है। अब हमें दोस्तों अपने सॉकेट को जो है लाइन देना है, यानी कि फेज, ठीक है। तो हम ये स्विच जो है अपने सॉकेट के लिए यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो हम ये स्विच से जो है यहाँ पे सॉकेट में जो है लाइन दे देंगे, ठीक है।
ठीक है, तो हमारा सॉकेट का जो है पूरा कनेक्शन हो गया है। अब हम आते हैं Fan regulator की तरफ। ठीक है, तो इसमें से हमारा एक न्यूट्रल जो है फैन के लिए गया है और हमारा फेज जो है फैन का वो हम ए बटन को कनेक्ट करेंगे, क्योंकि हम ए बटन जो है फैन के लिए यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे फेज जो है इसको यहाँ पे कनेक्ट करते हैं, क्योंकि Fan regulator जो है दोस्तों हमेशा फेज लाइन यानी कि लाइन में ही यूज़ किया जाता है। ठीक है, और न्यूट्रल जो है दोस्तों फैन के लिए डायरेक्ट जाता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है और ये हमारा, तो हमने फैन का कनेक्शन भी कर दिया है। तो अब हम अपना लाइट का कनेक्शन भी देखेंगे। ठीक है, तो अब हम अपने लाइट को जो है कनेक्शन दे देंगे। हम ये दो स्विच जो है दोस्तों लाइट के लिए यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, और ये हम दूसरे लाइट के लिए यूज़ करेंगे।
तो दोस्तों हमारा पूरा बोर्ड जो है अभी कनेक्शन करके रेडी हो गया है। तो मैं और एक बार आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों हमने पूरा बोर्ड जो है कनेक्शन यहाँ पे कर दिया है। आप देख सकते हैं हमने रेड वाली जो है अर्थिंग के लिए यूज़ की है, येलो वाली जो है फेस के लिए यूज़ की है और ब्लू जो है हमने न्यूट्रल के लिए यूज़ की है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा अर्थिंग है, यहाँ पे सॉकेट को आ गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके ऊपर अर्थिंग का जो है सिंबल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो हमारा रेड वायर जो है अर्थिंग हो गया, ठीक है। तो हमारा फेज जो है बाहर से आ गया एक पहले स्विच में, ठीक है। यहाँ से होते हुए दूसरे स्विच में आ गया और यहाँ से होते हुए तीसरे स्विच में आ गया और यहाँ से ये चौथे स्विच में भी आ गया है, ठीक है। तो हमारे चारों स्विच को जो है फेज जो है मिल गया है, ठीक है। तो हमारा न्यूट्रल जो है दोस्तों ये ये जो वायर है बाहर से आ गया है यहाँ पे, ठीक है, इस सॉकेट को, ठीक है। और यहाँ से हमने जो है तीन लाइन जो है न्यूट्रल की निकाली है। एक जो हम फैन के लिए यूज़ करने वाले हैं, एक जो है हम और ये दो जो है हम दो लाइट के लिए यूज़ करने वाले हैं न्यूट्रल, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरे स्विच को हमने ये रेगुलेटर का फेज जो है कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। जैसे ही हम ये स्विच को ऑन करेंगे तो करंट यहाँ से नीचे उतरेगा और ये रेगुलेटर से होते हुए हमारे फेज जो है फैन को जाएगी, ठीक है। कुछ इसी तरह से यहाँ पे करंट आ गया है तो हम ये फर्स्ट वाला स्विच जो ऑन करते हैं तो यहाँ पे एक नीचे करंट उतरेगा और यहाँ पे सॉकेट के जो है राइट साइड में जो है हमें लाइन मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इसी तरह से यहाँ पे हमने दो स्विच है। तो जैसे ही मैं तीसरा बटन ऑन कर दूंगा तो यहाँ से हमें जो है लाइन जो है हमारा ये लाइट को जाने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दो वायर जो है दो लाइट की बाहर निकाली है, ठीक है। जैसे हम ये चौथा स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ से करंट नीचे उतरेगा और हमारा लाइट को जो है यहाँ से लाइन जाएगा, ठीक है। ये दो दो लाइट का जो है दो लाइन हुआ, ठीक है। और यहाँ से हमने दो न्यूट्रल जो है दो लाइट के लिए निकाल दी है और एक न्यूट्रल जो है यहाँ पे फैन के लिए हमने निकाली है, ठीक है। तो और ये जो है फेज़ हमारा फैन को जाएगा, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि ये दोनों जो है हमारा कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोनों जो है दोस्तों ये न्यूट्रल और फेज जो है फैन के लिए जाएगा, ठीक है।
ए लाइन और इसमें का एक न्यूट्रल, ये दोनों जाएगा हमारे लाइट के लिए, और ए लाइन और ये तीसरा वाला न्यूट्रल ये जाएगा हमारे दूसरे लाइट के लिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह से जो है दोस्तों आपको ये कनेक्शन करना है, आपका बोर्ड जो है सही तरीके से काम करेगा, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों ज़रूर कमेंट कीजिए। मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।